हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आज आपके इंग्लिश के लेसन फोर की आखिरी ऑनलाइन क्लास है, ठीक है, पार्ट फोर। अभी तक अपन ने बहुत अच्छी सी स्टोरी पढ़ी है, कितनी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि बिपिन बाबू है जो वो भूल जाता है कि वो रांची गया कि नहीं गया। एक आदमी परिमल घोष उसे याद दिलाने की कोशिश करता है, लेकिन उसे लगता है कि भाई ये झूठ बोल रहा है। लेकिन आगे जाके फिर वो दिनेश मुखर्जी से बात करता है, क्योंकि वो उस आदमी ने बताया था कि भाई दिनेश मुखर्जी भी गया था तुम्हारे साथ। तो दिनेश मुखर्जी भी बोलता है कि भाई हाँ अपन रांची गए थे, तो उसका दिमाग और चकरा जाता है। फिर चुन्नी लाल उसका फ्रेंड है, उससे बात करता है और उससे पूछता है कि बताओ 1958 में मैं कहीं गया था क्या? तो बोला कि हाँ तुम गए थे रांची, तुम्हारी टिकट भी मैंने बुक की थी। और फिर उसको यकीन हो जाता है कि हाँ भाई मेरे दिमाग, मेरी तबीयत ख़राब है और मैं कुछ याददाश्त का कुछ हिस्सा मैं भूल चुका हूँ, रांची वाला एपिसोड मेरे दिमाग से निकल गया। वो डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर बोलता है कि भाई ऐसा केस तो मैंने कभी देखा ही नहीं है, मैं तुम्हारे ज़्यादा कुछ इलाज नहीं कर सकता, पर इतना बता सकता हूँ कि एक बार तुम रांची वापस जाके आओ, हो सकता है रांची को देखकर तुम्हारी याददाश्त लौट आए। और वो तुरंत टिकट लेकर रांची के लिए रवाना हो जाता है। ठीक है, यहाँ तक अपन ने पढ़ा था। अब अपन आगे पढ़ेंगे। Getting off the train at Ranchi next morning he realised at once that he had never been there before. और रांची अगले दिन, अगले दिन वो ट्रेन से रांची सुबह उतरता है तो उसे एहसास होता है कि मैं तो यहाँ पे कभी पहले नहीं आया हूँ। He came out of the station, वो स्टेशन से बाहर निकलता है, टुक अ टैक्सी, टैक्सी लेता है and drove around the town for a while, और शहर में टैक्सी से घूमता है। He realise that the streets, the buildings, the hotels, the bazaar, the Morabadi hills, with none of these had the slightest acquaintance. और उसे ये एहसास होता है कि भाई ये, ये बिल्कुल भी मतलब, अ, जो होटल वगैरह, बिल्डिंग वगैरह, बाज़ार है, मोराबदी हिल है, उसका, उसका, उसकी याददाश्त से बिल्कुल भी ताल्लुक है नहीं है, उसे बिल्कुल भी याद नहीं आता कि मैं यहाँ पे कभी आया हूँ। Would you, would a trip to Hundru Fall help? क्या हुद्रो, अब उसके माइंड में सोचता है भाई हुद्रो फॉल जहाँ पे मैं गिरा था और मेरे घुटने पे लगी थी, क्या वहाँ पे जाने से मेरी याददाश्त वापस आ जाएगी? He didn't believe so, but at the same time he did wish to leave the, leave with the feeling that he hadn't tried enough. और वो उसे लगता तो था भाई वहाँ जाके भी मेरे को कुछ याद नहीं आने वाला, लेकिन वो पूरा कोशिश करना चाहता था, ये नहीं सोचता था भाई कहीं बाद में जाके मैं सोचूं यार मैंने ट्राई नहीं किया, मैं अगर वहाँ पे भी जाता तो मेरी याददाश्त आ जाती वापस। तो इसलिए वो अरेंज फॉर ए कार, वो एक कार के लिए अरेंज करता है, कार हायर करता है, किराए पे लेता है, और हुद्रो जो रांची से थोड़ा दूर है हुद्रो फॉल, वहाँ के लिए दोपहर के बाद चला जाता है। अब शाम को फाइव, पाँच बजे, at five o'clock the same afternoon in Hundru, शाम को पाँच बजे हुद्रो पहुंच जाता है। Two Gujarati gentleman from a group of picnickers discovered Bepin Babu lying unconscious beside a boulder. तो दो गुजराती जेंटलमैन देखते हैं जो पिकनिक मनाने वाले वहाँ आए, आए हुए हैं, वो पाते हैं कि बिपिन बाबू अनकॉन्शियस बेहोश पड़े हैं बिसाइड अ बाउल्डर, एक ढेर के पास में। When he came round the first thing that Bepin Babu said was I am finish, there is no hope left. और जैसे ही वो पास में आते हैं तो वो बोलता है, बिपिन बाबू बोलता है कि मैं तो ख़त्म हो चुका हूँ, मेरे पास कोई उम्मीद नहीं है, मेरी तो याददाश्त वापस ही नहीं आ रही। Next morning Bipin Babu, Bepin Babu was back in Calcutta. अगले दिन वो सुबह वापस कलकत्ता आ जाते हैं। He realise that there was truly no hope for him. वो उसे एहसास होता है कि भाई मेरे लिए तो कोई उम्मीद ही नहीं बची है, मैं रांची भी जाकर आ गया, हुद्रोफोल भी जाकर आ गया, लेकिन मेरी कोई याददाश्त वापस नहीं आ रही। Soon he would lose everything, he will his will to work. धीरे धीरे वो अपनी शक्ति खोता जाता है, उसकी काम करने की क्षमता, उसका कॉन्फिडेंस, उसकी एबिलिटी, उसका दिमाग का बैलेंस, संतुलन, सब कुछ बिगड़ता जाता है। Was he going to end up in his asylum? क्या वो एक पागल खाने में जाने वाला है? क्या अब उस, उसको पागल खाने जाना पड़ेगा? वो तो पागल हो चुका है, ऐसा उसको एहसास होने लगता है। Bipin Babu couldn't think any more. इसके अलावा बिपिन बाबू कुछ और नहीं सोच पाता। Back home he rang up doctor, he rang up doctor Chanda and asked him to come over. वो घर चला जाता है ऑफिस से बिना काम किए ही और डॉक्टर चंदा को बुलाता है। देन आफ्टर ए शावर, थोड़ी देर नहाने के बाद, he got into bed with an ice bag clamped on his head, और अपने सर पे बर्फ़ की सिकाई करते हुए वो बेड पे बैठ जाता है, लेट जाता है। Just then the servant brought him a letter which someone had left in the letter box. और थोड़ी देर बाद ही सर्वेंट एक लेटर लेकर आता है, नौकर, जो कि उसने लेटर बॉक्स में ही छोड़ दिया था, निकाल, निकाला नहीं था, यानी कोई पुराना लेटर जो लेटर बॉक्स में रह गया तो वो लेटर लेकर आता है। A greenish envelope with the name in the red on it, एक ग्रीन कलर का एनवेलोप जिसके ऊपर लाल इंक में नाम लिखा हुआ होता है। Above the same it urgent and confidential, और इसके ऊपर लिखा होता है कि ये बहुत अर्जेंट है और कॉन्फिडेंशियल है, लेकिन लेटर तो काफ़ी दिन बाद निकला है। In spite of his condition Bepin Babu had a feeling that he ought to go through the letter. अब उसकी हालत नहीं है लेटर पढ़ने की, लेकिन फिर भी वो सोचता है कि भाई कॉन्फिडेंशियल और अर्जेंट लिखा हो तो मुझे इसको पढ़ना चाहिए। He tore open the envelope and took out the letter, that is what he read. और वो लेट एनवेलोप को फाड़ता है और वहाँ से अंदर से लेटर निकालता है और पढ़ता है लेटर में क्या लिखा हुआ है। देखो कितना अच्छा स्टोरी है बच्चों, कितना अच्छा क्लाइमेक्स हो रहा है। अब क्या होगा मेरे को खुद को आइडिया नहीं है क्या आने वाला है, तो ध्यान से समझिएगा। Dear Bepin, I had no idea that affluence would bring about the kind of change in you that it has done. Dear Bepin, मुझे बिल्कुल जो लिखने वाला वो बोल रहा है कि मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है कि तुम्हारे दिमाग पे क्या असर पड़ेगा, क्या असर हुआ है। Was it so difficult for you to help out an old friend down on his luck? क्या तुम्हारे लिए ए, एक पुराने दोस्त जो कि उसकी मतलब लक खराब, उसको जॉब नहीं मिल रही, उसके लिए मदद करना क्या तुम्हारे लिए इतना मुश्किल है? I have no money, मेरे पास कोई पैसा नहीं है। माई रिसोर्सेज आर लिमिटेड, मेरे पैसे के स्रोत भी ख़त्म होते जा रहे हैं। I what I have what I have is imagination, a part of which I used in retribution of your unfeeling behaviour. मेरे पास क्या है, सिर्फ एक इमेजिनेशन है, एक पार्ट जो Which I used in retribution of your unfeeling behaviour और जो मैंने यूज़ किया है एक बदले की भावना के तौर पर तुम्हारे बिहेवियर अनफीलिंग जो जो तुम्हारा बर्ताव था मेरी का, कारण तुम मेरी मदद नहीं कर रहे थे तो उसके बदले में मैं तुम्हारे तुम मतलब मैंने एक प्लान यूज़ किया और तुम्हारी इमेजिनेशन को यूज़ किया। Well you will be all right again now अब तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे। A novel I have written is being considered by a publisher मैंने एक नॉवल लिखी है और वो एक पब्लिशर को पसंद आ गई है, यानी कि अब मुझे जॉब मिल गई एक तरह से। If he likes it enough I will see me through the next few months अगर उसे पसंद आई तो वो मुझे नौकरी पे रख लेगा और मुझसे और नौ, और लिखवाएगा। योर चुनीलाल। तो चुनीलाल ने लेटर लिखा है। ये लिखा है कि भाई तुम मेरी मदद नहीं कर रहे थे तो हो सकता है भाई मैंने तुमसे ये बदला लिया और ये साजिश रची है। When doctor Chanda came Bipin Babu said I am fine it call it all came back as soon as I got off the train at Ranchi. जैसे ही मैं रांची से मतलब मैं ठीक हूँ, जैसे ही मैं रांची से आया तो मेरा दिमाग बिल्कुल ठीक हुआ एंड यूनिक ईज अब मेरे को बिल्कुल आराम है said doctor Chanda I shall अब तुम ठीक हो। डॉक्टर चंदा ने कहा I shall certainly write about in a medical journal और मैं इस बारे में तुम्हारे एक मेडिकल जर्नल में ज़रूर लिखूँगा, तुम्हें जो विचित्र सी बीमारी हुई थी। The reason why I sent for you said Bipin Babu is that I have the pain in the अब मैंने तुम्हें क्यों बुलाया था? बिपिन बाबू ने कहा कि मेरे हिप में थोड़ा सा दर्द है क्योंकि मैं रांची में थोड़ा गिर गया था, प्लीज़ मुझे पेन किलर दे दो। तो यानी कि बिपिन बाबू को ये पता लग जाता है कि भाई शायद चुनी लाल ने उसके साथ कुछ मजाक किया है ये सारा, इसलिए डॉक्टर से अपने दिमाग की बात वो छुपा लेता है और बोल देता है कि मैंने तो तुम्हें दर्द के लिए बुलाया था। तो बच्चों देखो लास्ट लेटर का मतलब क्या है? देखो मतलब ये है कि चुन्नी लाल ने ये पूरा नाटक रचा था, ठीक है, उसकी कोई मेमोरी लॉस नहीं हुई। उसी ने परिमल घोष को बताया, उसी ने दिनेश, एक मिनट क्या नाम था उसका, हाँ दिनेश मुखर्जी को भी उसी ने बोला कि भाई तुम ऐसे झूठ झूठ बोलना कि भाई हाँ भाई तुम्हारे पास फ़ोन आया ना तो बोल देना भाई हाँ अपन गए थे। और वो खुद भी जब जॉब के लिए बात करने आया तो उसको और कह के भाई हाँ तुम्हें तो मैं स्टेशन छोड़ के आया था ये पूरा, तो ये पूरा नाटक और ये सारे किरदार चुनीलाल ने किए थे ताकि उसको ये सबक सिखा सके कि भाई वो इतना पैसा है, पैसा एफ्लुएंस यानी इतना पैसा अमीरी उसके पास है, किसके पास, बिपिन बाबू के पास, फिर भी वो अपने एक दोस्त की मदद नहीं कर रहा जॉब ढूँढने में। तो उसको सबक सिखाने के लिए कहा था और फिर एंड में उसने ये लेटर लिख दिया उसको, भाई तुम टेंशन मत लो, मैंने ही रचा था तुमसे बदला लेने के लिए ये सारी कहानी रची थी। और ये लेटर पढ़ते ही बिपिन बाबू को सब कुछ समझ में आ जाता है और उसका दिमाग को बहुत राहत मिलती है और वो सोचता है अरे यार मैं तो कुछ नहीं भूल रहा था और ये तो सारा इसने चुनी लाल ने नाटक किया था ताकि वो उसको सबक सिखा सके, क्योंकि वो बिपिन बाबू उसको मदद नहीं कर रहा था जॉब ढूँढने में।
और इसलिए फिर जब वो डॉक्टर आता है तो बिपिन बाबू पूरी बात ही पलट देता है और उसे झूठ बोल देता है कि भाई मैं तो मेरे हिप में थोड़ा पेन है और मैं रांची गया था और रांची से आते ही मैं ठीक हो गया हूँ और मेरे हिप में थोड़ा पेन है, इसलिए पेन किलर के लिए तुम्हें बुलाया है। जबकि वास्तव में लेटर पढ़ने से पहले तो उसका दिमाग ख़राब ही था, लेकिन लेटर पढ़ने के बाद उसे सारी सच्चाई पता चली और उसका दिमाग ठीक हो गया। और फिर डॉक्टर ने भी कहा कि भाई मैं तुम्हें, तुम्हारी इस बट डॉक्टर को नहीं बताया कि भाई मेरे साथ मजाक हुआ, नहीं तो डॉक्टर उसके ऊपर हंसता। और डॉक्टर ने कहा कि तुम्हारी अजीब सी बीमारी के लिए मैं मेडिकल जर्नल में ज़रूर लिखूंगा। तो देखो कितनी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, पूरी स्टोरी में अपन सोचते रहे कि उसको बीमारी है, लेकिन पूरा नाटक किसने रचा था? चुनीलाल ने, ठीक है। तो बहुत अच्छी चैप्टर है, मुझे भी पढ़ाने में सीरियसली बहुत मज़ा आया। और सत्यजीत रे हमारे बहुत फेमस राइटर हैं, ये इंडिया के बहुत माने हुए फेमस राइटर्स हैं। इनकी कहानियों पे तो मूवीज़ बनती हैं, मूवीज़ और सीरियल्स बनते हैं। तो इतनी फेमस राइटर की स्टोरी आपकी बुक में छपी तो बहुत अच्छी है। तो चारों वीडियोस को चाहे आपको कुछ भी नहीं समझ में आया, आपको दो तीन बार वापस देखें, रिवाइंड कर करके देखें, फास्ट फॉरवर्ड करके देखें। और आज अपना चैप्टर समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि पूरा चैप्टर आपको समझ में आया होगा। और वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, रेगुलर पढ़ते रहो। Thank you, have a nice day.